है ना कितना यम्मी और अट्रैक्टिव, जिसको देखते ही मुंह में पानी आ जाए। और ये Chilli Soya Chunk बच्चों और बड़ों सभी को बहुत पसंद आएगा। तो फिर चलिए restaurant style chilli soya chunk की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले Chilli Soya Chunk के लिए सब्जियां कट करेंगे। मैंने यहाँ पर ली है लाल पीली हरी शिमला मिर्च। अगर आपके पास लाल पीली शिमला मिर्च नहीं है तो आप हरी शिमला मिर्च का ही यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम रेड कलर की शिमला मिर्च को लेंगे और इसको हम पहले बीच से कट कर लेंगे और इसके बीच वाले पोर्शन को हम कट कर देंगे। अब हम इसको लंबे लंबे पीसेस में कट करेंगे। अब जो इसमें वाइट वाला पार्ट है इसको हम हटा देंगे और इसको एक समान पीसेस में हम कट करेंगे। मैं यहाँ पर इनको ट्रायंगल शेप में कट कर रही हूँ। तो इस तरीके से मैंने इनको बराबर ट्रायंगल शेप में कट कर लिया है। इसी तरीके से हम पीली और हरी शिमला मिर्च को ट्रायंगल शेप में कट कर लेंगे। अब हम दो मीडियम साइज के प्याज लेंगे और इनको छीलकर बीच से कट कर लेंगे और इसको चार पीसेस में कट कर लेंगे और फिर हम प्याज के सभी पीसेस को अलग-अलग कर लेंगे। तो प्याज भी हमारा कट कर तैयार है। साथ में लेंगे पाँच से छः लहसुन की कलियां, इनको भी हम बारीक कट कर लेंगे। और अब हम लेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसको मैंने छीलकर लंबे लंबे पीसेस में कट कर लिया है। और इस तरीके से हम अदरक को भी बारीक कट कर लेंगे। तो अब हम एक पैन में पानी लेंगे और पानी को हम गर्म करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे Soya Chunk. मैंने यहाँ पर डेढ़ कप सोया बड़ी ली है और इनको हम पानी में बॉईल करेंगे। तो पानी में उबाल आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को लो मीडियम कर लेंगे और इनको पाँच से छः मिनट तक बॉईल करेंगे। तो हमें Soya Chunk को गर्म पानी में डालना नहीं है, बल्कि इनको अच्छे से उबालना है। Soya Chunk को उबालने से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, Soya Chunk ज़्यादा फूल जाएंगी और फ्राई करने पर अंदर तक फ्लेवर आएगा। तो हम इनको पाँच से छः मिनट तक बॉईल कर लेंगे। अब हम कह सकते हैं कि साइज़ में डबल हो गई हैं। तो अब हम इनको एक बाउल में स्ट्रेन कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, इसका हमें काफ़ी पानी निकालना है, लेकिन सारा पानी नहीं निकालना है। अगर आप इनका सारा पानी निकाल देंगे तो जो बैटर है वो इस पर चिपकेगा नहीं और ये क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो हम इनको चम्मच से प्रेस करते हुए थोड़ा-थोड़ा पानी निकालेंगे। हमें यहाँ पर सारा पानी नहीं निकालना है। तो अब हम चलेंगे इनको Marinate करने। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून कॉर्न स्टार्च, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच पिसी हुई काली मिर्च, दो टेबलस्पून दही, नमक स्वाद अनुसार, एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब सभी को हम मिक्स कर लेंगे और इनको पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। दस मिनट के बाद हम इनको फ्राई करेंगे।
इसके लिए एक कढ़ाई में ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। इनको हम मीडियम हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। अगर आप इनको धीमी आंच पर फ्राई करेंगे तो ये सख्त हो जाएंगी। तो आप देख सकते हैं कि कुछ ही मिनटों में बढ़िया ऑयल पर फ्लोट होने लगी हैं। तो इनको हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो बढ़िया क्रिस्पी हो गई हैं। अब हम इनको ऑयल से निकाल लेंगे। तो अब हम एक पैन में दो टेबलस्पून ऑयल लेंगे और इसको गर्म करेंगे। तो ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन, हरी मिर्च और अदरक और इनको तेज़ आंच पर आधा मिनट के लिए भूनेंगे। आधा मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे प्याज और प्याज को भी हम तेज़ आंच पर एक मिनट तक चलाएंगे। एक मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे पीली लाल हरी शिमला मिर्च और इनको दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़ी चम्मच Soya sauce, एक छोटी चम्मच विनेगर, दो tablespoon red chilli sauce, एक टेबलस्पून टमाटो सॉस और इनको मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक हम इनको मीडियम हाई फ्लेम पर पकाएंगे। अब हम एक कटोरी में एक टेबलस्पून कॉर्न स्टार्च लेंगे। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अब हम इस पेस्ट को इसमें ऐड करेंगे और साथ में ऐड करेंगे हम थोड़ा सा पानी और इसको भी हम पका लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक और साथ में ही हम ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच पिसी हुई काली मिर्च और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए Soya Chunk और इनको भी हम हाई फ्लेम पर एक मिनट तक चलाएंगे। Chilli Soya Chunk की रेसिपी बनकर तैयार है। अब हम इनको गर्मा-गर्म बॉल में सर्व करेंगे। ये खाने में इतने टेस्टी होते हैं कि आप इनको एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।